तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते होंगे, बीते गुरुवार 11 अप्रैल को ईद के खास मौके पर सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी बॉलीवुड के सिंघम अजय देवगन की फिल्म मैदान। फिलहाल जिसने सिनेमाघरों में इतिहास रच रखा है और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कलेक्शन करके अब तक के कई बड़े रिकॉर्ड अपने नाम कर चुकी है और फिल्म को रिलीज हुए आज सिनेमाघरों में पांचवा दिन चल रहा है। लेकिन बॉलीवुड के सिंघम अजय देवगन की फिल्म मैदान के सामने सबसे बड़ा चैलेंज था बॉलीवुड के खिलाड़ी अक्षय कुमार की फिल्म Bade Miyan Chote Miyan का, और यह फिल्म भी मैदान के साथ ही रिलीज हुई थी। लेकिन दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि Bade Miyan Chote Miyan अपने पहले चार दिनों में ऑफिशियली इंडिया के अंदर और पूरे वर्ल्ड के अंदर टोटल कितनी कमाई करने में कामयाब रही और आज अपने पांचवें दिन ये फिल्म कितनी कमाई करने वाली है। और साथ ही साथ बात करेंगे मैदान फिल्म के पूरे चार दिनों के ऑफिशियल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में और आज पांचवें दिन ये फिल्म कितनी कमाई करने वाली है। तो दोस्तों, बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों, उससे पहले अगर आप बॉलीवुड के सिंघम अजय देवगन और बॉलीवुड के खिलाड़ी अक्षय कुमार को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, अगर सबसे पहले बात करें Bade Miyan Chote Miyan की, तो ये एक हिंदी लैंग्वेज की एक्शन थ्रिलर फिल्म थी जिसका फैंस को बहुत ज्यादा इंतजार था। अली अब्बास जफर के डायरेक्शन में ये फिल्म बनी थी जिसको प्रोड्यूस किया था जैकी भगनानी, वाशु भगनानी और दीपशिखा देशमुख ने। और फिल्म में हमें अक्षय कुमार, टाइगर श्रॉफ, पृथ्वीराज सुकुमारन, मानुषी छिल्लर, सोनाक्षी सिन्हा और रोनित रॉय अहम किरदारों में नजर आए थे। और दोस्तों, फिल्म का जो बजट था वो लगभग साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए का था। लेकिन दोस्तों, जब ये फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज हुई तो फिल्म को बहुत ज्यादा नेगेटिविटी मिली, बहुत सारे लोगों ने फिल्म की तारीफें भी की। हालांकि ज्यादातर लोग इस फिल्म को देखने के लिए सिनेमाघरों में नहीं गए। एक बड़े बजट की फिल्म थी, बड़े डायरेक्टर की फिल्म थी, बड़े सुपरस्टार की फिल्म थी, लेकिन फिर भी सिनेमाघरों से इस फिल्म को वो शानदार रिस्पॉन्स नहीं मिला जो कि इस फिल्म को मिलना चाहिए था। आपको बताता चलूं मैं कि अपने पहले दिन यानी कि ओपनिंग डे पर पंद्रह करोड़ पैंसठ लाख रुपए इस फिल्म ने इंडिया से नेट कमाए थे। वहीं फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड कलेक्शन था पहले दिन का वो छत्तीस करोड़ तैंतीस लाख रुपए का था। दोस्तों, तारीफ करनी होगी कि ओवरसीज में फिल्म को बड़े लेवल पर रिलीज किया गया था और ओवरसीज में फिल्म तगड़ा कलेक्शन कर रही है और फिल्म ने दो दिनों में पचपन करोड़ चौदह लाख रुपए पूरे वर्ल्ड से कमा लिए थे। वहीं फिल्म की जो तीन दिनों की पूरे वर्ल्ड में टोटल कमाई थी वो छिहत्तर करोड़ एक लाख रुपए थी और अपने चार दिनों में फिल्म Bade Miyan Chote Miyan अट्ठानवे करोड़ रुपए पूरे वर्ल्ड से कर चुकी है। और दोस्तों, आज पांचवा दिन है तो आज इंडिया से ये फिल्म कम से कम पांच करोड़ रुपए कमा रही है और फिल्म की पांच दिनों की जो टोटल कमाई है वो सैंतालीस करोड़ रुपए इंडिया से नेट हो जाएगी। तो वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में लगभग एक सौ दस करोड़ रुपए का आंकड़ा आज पार कर लेगी, जो कि काबिल तारीफ तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन कह सकते हैं कि भैया ये दौर जो अक्षय कुमार का फिलहाल चल रहा है ना, मुझे लगता है कि काफी टाइम से बहुत ज्यादा खराब चल रहा है और अक्षय कुमार को अभी थोड़ा बहुत और वक्त लग सकता है। हालांकि मुझे तो Bade Miyan Chote Miyan से बहुत ज्यादा उम्मीदें थी और मुझे तो लग रहा था कि जब मैं पहले जब इस फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ था और मुझे तो लग रहा था कि ये फिल्म कम से कम 50 से 55 करोड़ रुपए की कम से कम इंडिया इंडिया के अंदर ओपनिंग लेगी, लेकिन भाई फिल्म के साथ बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ी हुई है, बहुत ज़्यादातर लोग इस फिल्म को देखने के लिए नहीं गए हैं। लेकिन चलिए बात करते हैं फिल्म मैदान के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की। तो मैं तारीफ करूंगा क्योंकि शैतान फिल्म अभी भी सिनेमाघरों में चल रही है और मैदान फिल्म जब से सिनेमाघरों में रिलीज हुई तो फिल्म के कलेक्शन में हमें सिर्फ और सिर्फ उछाल देखने को मिला है। अपने पहले दिन, दूसरे दिन फिल्म ने भले ही कम कलेक्शन किया हो, लेकिन तीसरे दिन, चौथे दिन और पांचवें दिन फिल्म के कलेक्शन में अच्छा ग्रोथ हमें देखने को मिला। मैदान फिल्म की अगर मैं बात करूं तो ये एक बायोग्राफिकल स्पोर्ट्स ड्रामा फिल्म थी जो कि अमित शर्मा के डायरेक्शन में बनी थी, जिसको प्रोड्यूस किया था जी स्टूडियोज और बॉनी कपूर ने। और फिल्म में हमें अजय देवगन के साथ प्रिया मनी नजर आई थी। और दोस्तों फिल्म का जो बजट था वो लगभग 100 करोड़ रुपए का था। ये भी एक हाई फाई बजट की फिल्म थी। फिल्म को पहले भी कई बार रिलीज किया जा रहा था, लेकिन बार बार फिल्म की रिलीज डेट को टाला जा रहा था। लेकिन अब फाइनली ये फिल्म रिलीज हो चुकी है, लेकिन उम्मीदों के मुताबिक इस फिल्म को भी रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। अगर मैं अब तक के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात करूं तो पेड प्रीव्यूज से 10 अप्रैल को फिल्म ने 2 करोड़ 60 लाख रुपए कमाए थे। उसके बाद फिल्म का जो पहला दिन था, फिल्म ने अपने पहले दिन 4 करोड़ 50 लाख रुपए कमाए थे और फिल्म की जो टोटल कमाई थी पहले दिन की वो 7 करोड़ 10 लाख रुपए थी। और फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड कलेक्शन था पहले दिन का वो 10 करोड़ 70 लाख रुपए था। दूसरे दिन फिल्म ने 2 करोड़ 80 लाख रुपए कमाए और तीसरे दिन फिल्म का कलेक्शन रहा था 5 करोड़ 65 लाख रुपए का। और अपने पहले 3 दिनों में फिल्म मैदान 15 करोड़ 70 लाख रुपए इंडिया से नेट कर चुकी थी। तो वहीं फिल्म का जो इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन था वो 18 करोड़ 70 लाख रुपए था। ओवरसीज से फिल्म ने सिर्फ 4 करोड़ 40 लाख रुपए की कमाई की थी और कुल मिला के फिल्म का जो पूरे वर्ल्ड में टोटल कलेक्शन हुआ था वो 23 करोड़ 10 लाख रुपए हुआ था अपने पहले 3 दिनों में। उसके बाद चौथे दिन फिल्म का कलेक्शन रहा लगभग 7 करोड़ रुपए का। और दोस्तों बात करूंगा मैं पांचवें दिन यानी कि आज की, तो 3.5 करोड़ रुपए ये फिल्म आज भी कर रही है। और फिल्म का 5 दिनों का जो टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन है वो 26 करोड़ 50 लाख रुपए इंडिया से नेट हो जाएगा। तो वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में 40 करोड़ रुपए कर रही है। हालांकि ये भी काबिल तारीफ कलेक्शन नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि मैदान धीरे धीरे चलेगी, लेकिन बहुत ज्यादा टाइम तक चलेगी, तो हो सकता है कि ये फिल्म अपना बजट रिकवर कर ले। लेकिन दोस्तों फिर भी मैदान या Bade Miyan Chote Miyan दोनों में आपको कौन सी फिल्म ज्यादा अच्छी लगी है कमेंट में जरूर बताइएगा।